दोस्तों, मैं हूं Sandeep Infallible और एक बार फिर से स्वागत है आपका हमारे इस यूट्यूब चैनल पर। तो दोस्तों, आज का ये वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है और ख़ास तौर पर उन स्टूडेंट्स के लिए जो Bihar Board से हैं और ट्वेल्थ का एग्ज़ाम जो है इस साल देने वाले हैं, यानी ट्वेल्थ का एग्ज़ाम जो फाइनल 2022 में होने वाला है, इसमें जो स्टूडेंट्स एग्ज़ाम देने वाले हैं उनके लिए वीडियो बहुत ही कारगर होगा, हेल्पफुल होगा, क्योंकि इस वीडियो में मैं आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस लेके आया हुआ हूँ और वो क्वेश्चन जो है Objective का भी होगा और लॉन्ग क्वेश्चन भी होगा। यानी कह सकते हैं कि ये वीडियो जो है आपके क्वेश्चन जो एग्जाम में आने वाले हैं उसके लिए गेस के रूप में काम करेगा। यानी इसमें मैं कुछ गेस क्वेश्चन लाया हूँ जिसको अगर आप पढ़ लेते हैं तो आपके एग्जाम में जो है अच्छा खासा नंबर लाने में ये हेल्प कर सकता है। यानी आप जो है अच्छे से अगर पढ़ लेते हैं इन सारे वीडियोस को, जो वीडियो में सारे क्वेश्चंस दिखाए जाएंगे उन क्वेश्चंस को अगर आप पढ़ लेते हैं, याद कर लेते हैं तो 90% से भी ज़्यादा आप क्वेश्चन सॉल्व कर पाएंगे और उससे अधिक मार्क्स भी ला सकते हैं। तो इस वीडियो को बिना स्किप किए पूरा देखिएगा और ध्यान से देखिएगा और साथ ही इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर भी करिएगा ताकि वो भी जो है आ, कम समय में, अब तो ज़्यादा समय रहा भी नहीं है, तो कम समय में जो है इस वीडियो को देख करके इस वीडियो के माध्यम से अच्छा नंबर ला सके। ठीक है, तो चलिए देर न करते हुए हम लोग वीडियो को स्टार्ट करते हैं और देखते हैं कि वो सारे क्वेश्चंस कौन से हैं। एक बार फिर से इसमें जो है Objective क्वेश्चन भी रहेगा और साथ में लॉन्ग क्वेश्चन भी रहेगा, यानी जो दोनों तरह का क्वेश्चन हमारे एग्जाम में आता है तो वो दोनों तरह के क्वेश्चंस को हम लोग प्रैक्टिस करेंगे। आइए देखते हैं कि वो क्वेश्चंस कौन से हैं। ये रहा मैंने हमारे इंस्टीट्यूट का नाम जो है संदीप इंग्लिश क्लासेस जो कि बक्सर में चलता है, तो वो मैंने यहाँ पे लिख दिया है। एक बात और कि अगर आपको इस वीडियो का pdf चाहिए तो आप जो है कमेंट में बताइएगा मुझे, मैं आपको बताऊंगा कि इसका वीडियो को जो है ना, इसका pdf आप कैसे अचीव कर पाएंगे वो मैं आपको बता दूंगा। ठीक है, तो आप कमेंट में मुझे लिख के बता दीजिएगा अगर आपको इसका pdf चाहिए होगा तो, या फिर ट्वेल्थ क्लास का पूरे नोट्स का भी अगर आपको pdf चाहिए तो उसके लिए भी आपको pdf जो है प्रोवाइड कराया जा सकता है। आपको बस कमेंट ही कर देना है और वहां से मैं रिप्लाई करूंगा, फिर आपको जो है धीरे धीरे करके आपको मिल जाएंगे रास्ते कि कैसे जो है आपको मिलना है। चलिए देखते हैं। देखिए कुछ इंस्ट्रक्शन रहता है एग्जाम में, जब आप बैठिएगा तो इंस्ट्रक्शन दिया गया रहता है, ऐसे ही लिखा रहेगा। ठीक है, यहाँ पे मैंने इंग्लिश गेस लिखा हुआ है <laughs> तो ये तो नहीं रहेगा गेस लिखा हुआ आपके एग्जाम के पेपर में, आ, लेकिन ये लिखा रहेगा इंटरमीडिएट एग्जामिनेशन और ये एनुअल करके लिखा रहेगा और ये वाला लाइन भी लिखा रहेगा आपको। यहाँ पे टाइम जो है आपको मिल जाता है थ्री आवर्स फिफ्टीन मिनट्स मिल जाता है, फुल मार्क्स जो है हंड्रेड है, देख पा रहे हैं आप। इंस्ट्रक्शंस फॉर द कैंडिडेट्स, यहाँ पे इंस्ट्रक्शन दिए गए रहते हैं, ये सब आप जानते ही हैं, फिर भी मैं एक बार पढ़ देता हूँ क्योंकि वीडियो हो सकता है तो ये थोड़ा सा लंबा जाए, पर आप इसको होता है ना आपके यूट्यूब चैनल में जो भी होते हैं यूट्यूब आप देखते होंगे तो वो स्पीड बढ़ाने वाला होता है, आप स्पीड बढ़ा सकते हैं। खैर मैं खुद स्पीड थोड़ा सा प्रयास करूंगा।
कि आपको वो काम नहीं करना पड़े। खैर देखते हैं। Candidates are required to give answer in their own words as far as practicable. देखिए इसमें क्या होता है ना कि बताया जा रहा है कि आप जो है ना, जो भी कैंडिडेट है वो अपने ही शब्दों में लिखे तो वो अच्छा रहता है। ये कुछ लाइन ऐसा ही कुछ कह रहा है। Figures in the right hand margin indicate full marks, मतलब वही सब चीजें हैं जो इंस्ट्रक्शन में दिया गया रहता है। क्योंकि मैं अब एक एक लाइन पढ़ूंगा तो बहुत ज्यादा लंबा भी हो सकता है, तो आप इसको पढ़ लीजिएगा, ठीक है। अब मैं बता दूं आपको कि ये जो है आपका जो पेपर होता है एग्जाम में वो दो सेक्शन में डिवाइड रहता है, ठीक है। सेक्शन वन और सेक्शन टू, यानी कि ए और बी के रूप में रहता है, सेक्शन ए और सेक्शन बी के रूप में। सेक्शन ए में जो क्वेश्चन होता है आपका Objective होता है, ठीक है, और सेक्शन बी में जो क्वेश्चन रहता है वो लॉन्ग क्वेश्चन होता है। अब देखिए सेक्शन ए में जो क्वेश्चन होगा Objective होगा, और आपको जो है ना क्वेश्चन जो मिलेंगे वो हंड्रेड मिलेंगे, यानी सौ क्वेश्चन मिलेगा, ठीक है। लेकिन आपको सौ नहीं सॉल्व करने हैं, बस आपको फिफ्टी ही सॉल्व करने हैं। तो आपको सॉल्व करने हैं कितने, फिफ्टी, और क्वेश्चन दे रहेंगे आपको हंड्रेड, ठीक है। तो फिफ्टी ही सॉल्व करना होगा, जो कि क्वेश्चन आपको हंड्रेड रहेगा, उसमें से फिफ्टी जो भी आपको आएगा वो सॉल्व कर देना है, ठीक है ना जी। और जो सेक्शन बी होता है उसमें भी बहुत सारे ऑप्शंस रहते हैं, वो हम लोग देखते देखते रहेंगे, मतलब पढ़ते वक्त जानेंगे हम लोग कि क्या क्या कैसे सॉल्व करना है। फिलहाल बात करेंगे सबसे पहले सेक्शन ए के बारे में। देखिए क्वेश्चन तो आपके एग्जाम में जो है ना वो सौ आएगा, जिसमें आपको पचास सॉल्व करना होगा, लेकिन मैं इस गेस में डेढ़ सौ क्वेश्चन लिखा हूँ, ठीक है, डेढ़ सौ लिखा हूँ। और आ, मेरा ऐसा आ, मानना है, मेरा विश्वास है कि आपको जो है डेढ़ सौ क्वेश्चन में से बहुत सारे क्वेश्चन एग्जाम में भी टच कर जाएंगे। ग्रामर में थोड़ा सा कम टच करता है, लेकिन जो बुक से होगा, लिटरेचर से क्वेश्चन होगा Objective में ही, जो डेढ़ सौ में आपको लिटरेचर से मिलेंगे और ग्रामर से भी मिलेंगे, तो उसमें से जो बुक वाला होगा ना, लिटरेचर वाला, तो वो ज्यादा आपको एग्जाम में टच करेगा। ग्रामर वाला भी टच करेगा पर सेम टू सेम नहीं टच करता है, बस जो है ना आपका वो एक बेस टच कर जाता है कि हाँ भाई वॉइस से क्वेश्चन है तो वॉइस से रहेगा, ठीक है। आप तो समझ ही रहे होंगे इसको। चलिए आगे बढ़ाते हैं और देखते हैं कि सेक्शन ए में क्वेश्चंस कौन कौन से हैं। यहाँ पे रहा सेक्शन ए हमारा Objective टाइप क्वेश्चंस। यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है question number one to hundred have four options, यानी एक से सौ जो क्वेश्चंस है ना उनके चार चार ऑप्शन दिए गए रहेंगे। Out of which only one is correct, यानी कि उन सारे जो चार ऑप्शन होंगे ना, उन चारों ऑप्शन में से सिर्फ एक ही सही होगा। जिसे हम लोग को करना क्या है कि जो आपको ओएमआर सीट मिलेगा उसमें जो आपका आंसर सही रहेगा, यानी अगर मान लीजिए क्वेश्चन है इसका आंसर बी है तो बी जो रहेगा उसको आपको कलर कर देना है, यही करना रहता है आपको। देखिए क्वेश्चन के नंबर जो है ना, यानी संख्या जो है ना, वो तो सौ गो रहेगा, यानी हंड्रेड दिया गया रहेगा, लेकिन आपको जो है सॉल्व पचास ही करने हैं। यहाँ पे अटेम्प्ट ओनली फिफ्टी क्वेश्चंस, यानी आपको फिफ्टी ही क्वेश्चंस को अटेम्प्ट करना है। यहाँ पे मैंने लिखा है क्लियरली पूरा, choose the correct option from the choices given. Exam में सौ ही रहेगा, मैंने यहाँ पे लिख दिया है, जिसमें से आपको 50 अटेम्प्ट करना होगा, ठीक है, सौ ही रहेगा, क्योंकि मैंने यहाँ पे ना डेढ़ सौ क्वेश्चंस लिखा हुआ है, तो इसलिए मैंने यहाँ पे लिख दिया था कि सौ ही रहेगा, जिसमें से आपको 50 अटेम्प्ट करना है। और क्योंकि मैंने तो वन फिफ्टी लिखा हुआ है ना, इसलिए मैंने यहाँ पे सौ लिख दिया था ताकि कंफ्यूजन ना हो आप लोगों को। तो देखिए पहला क्वेश्चन हमारा है आई सा हिम प्ले, ये कह रहा है कि चेंज इनटू पैसिव वॉइस, इसको पैसिव में चेंज करना है। चार ऑप्शन आपको यहाँ पे दिए गए हैं, तो चारों को देख लेना है कि कौन सा इसमें करेक्ट है। तो यहाँ पे ये वाला करेक्ट है, he was seen to play by me. तो मैंने यहाँ पे ना आंसर भी साथ में लिखा हुआ है, यानी जो ऑप्शन है ना इसमें भी मैंने बोल्ड लेटर में कर दिया है, और जो जो बोल्ड लेटर में रहेगा आपको हर क्वेश्चन में आपको समझ जाना है कि वही उस क्वेश्चन का क्या है आंसर है, ठीक है। तो ये आपकी हेल्प के लिए मैंने यहीं पे करते चला गया है, क्योंकि अब नीचे आपको एक बार मैं लिखूं अगर अलग से तो थोड़ा सा बड़े लगता है, लेकिन यहाँ पे अगर रहेगा तो आपको सीधा दिखाई पड़ेगा, ठीक है। तो ऐसे ही सारा क्वेश्चन रहेगा। यहाँ पे भी एक क्वेश्चन और सेकंड वाला भी है, ये ऑलरेडी पैसिव में दिया हुआ है, इसको एक्टिव में चेंज करना है। तो ये सेंटेंस है, इसका ये एक्टिव है, जो कि ए नंबर इसका आंसर हो रहा है। इस तरह से पूरे आपको क्वेश्चन 150 मिलेंगे। ये मुझे लगता है कि अगर मैं एक एक क्वेश्चन पढ़ना शुरू करूं तो फिर बहुत ज्यादा लंबा ये वीडियो हो जाएगा, आप भी बोर हो सकते हैं। हालांकि देखिए इसमें कुछ समझने वाला तो नहीं है ये, और एक तरह से देखा जाए तो समझने वाला भी है। तो हम लोग अभी क्योंकि गेस क्वेश्चन को प्रैक्टिस कर रहे हैं तो आप तो नियम तो नहीं ना पढ़ेंगे, नियम तो पढ़ने के लिए आपको क्लास ज्वाइन करना पड़ेगा ना। तो आप क्लास ज्वाइन करके, क्लास भी हमारा हमारा चलता है, तो आप क्लास ज्वाइन करके भी आप ये पढ़ सकते थे, लेकिन अब वो समय नहीं, नहीं रहा, यानी टाइम बहुत कम रह गया है। अब बस ऐसा करना है कुछ कि कम समय में हमारा एग्जाम का प्रिपरेशन जो है अच्छे से हो जाए और ठीक नंबर आ जाए। तो उसके लिए बस आपको तो बस यही देखना ही पड़ेगा, ऐसे ही रट्टा ही मारना पड़ेगा। फिलहाल अभी अगर आप पहले से पढ़े होंगे, नियम वगैरह आप जानते होंगे, तो फिर आपके लिए अच्छा होगा और जल्दी जल्दी समझ में भी आएगा। तो मैं इसको थोड़ा सा स्क्रॉल कर देता हूँ, कहीं कहीं जहाँ समझाने लायक रहेगा तो मैं समझाऊंगा भी, लेकिन लॉन्ग क्वेश्चन में पूरा समझाऊंगा, ठीक है ना। तो यहाँ पे मैं स्क्रॉल कर रहा हूँ, आप जो है वीडियो को पॉज करके और इसको पढ़ सकते हैं, ठीक है। मैं धीरे धीरे ही इसको स्क्रॉल करूंगा, आप जो है वीडियो को पॉज कर सकते हैं, या फिर ऐसा भी कर सकते हैं कि आप इसका pdf भी मेरे से ले सकते हैं, ठीक है। pdf आपको मिल जाएगा, आपको बस कमेंट करना है और आपके व्हाट्सएप पे pdf चला जाएगा। देखिए ये जो क्वेश्चन था 11 नंबर, तो उसका दो ऑप्शन यहाँ पे है और दो ऑप्शन यहाँ पे है, तो उसका आंसर ये होगा। मैं इसको स्क्रॉल कर देता हूँ, अब मैं पढ़ नहीं पा रहा हूँ सारे क्वेश्चंस को क्योंकि काफी लंबा हो जाएगा, ठीक है, और आप भी बोर हो जाएंगे। मैं किसी किसी को पढ़ भी दूंगा ताकि आपको लगे कि हाँ भाई चलिए क्वेश्चंस को हम लोग प्रैक्टिस भी कर रहे हैं। Nehru loved children, choose the suitable negative sentence, इसमें से नेगेटिव सेंटेंस को चूज करना है, तो ये ऑप्शन है आपका।
ऐसी क्वेश्चन आपका जो है मिलेगा टोटल। देखिए ये भी क्वेश्चन देखा रहा है, चूज द करेक्ट सेंटेंस, यानी चार सेंटेंस दिया है, इसमें से आपको बताना है ना कि आ, कौन सा सेंटेंस सही है। तो ये सेंटेंस सही है कि how many people are there in your family, ये प्रश्नवाचक वाला वाक्य है इसलिए प्रश्नवाचक सब में लगा है। तो हाउ बिग योर फैमिली है, मेनी फैमिलीज है, तो फैमिलीज ऐसे करके होता नहीं है, तो इसलिए इसमें ये सही है। आप लोग ट्रांसलेशन बनाना सीखे होंगे तो उस बेस पे आपको जो है ना ये डिसाइड कर लेना है कि क्या होगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं और आगे बढ़ते हैं। ये आपका जो है क्वेश्चन हम लोग पहुंच चुके हैं थर्टी फोर तक। अब हम लोग का नेक्स्ट पेज आएगा। चलिए थर्टी फाइव से आ गया, देखते हैं। देखिए पूरा आप लोग जो है ना क्वेश्चन देखते चलेंगे। यहाँ से थर्टी फाइव से क्वेश्चन आप लोग देख लीजिए, एक बार नजर डाल लीजिएगा फोर्टी थ्री तक। फोर्टी थ्री में देखिए क्वेश्चन क्या है, the synonym of kind is. Synonym का मतलब जानते हैं ना आप लोग, सिनोनम का मतलब होता है पर्यायवाची शब्द। पर्यायवाची आप लोग हिंदी में पढ़े होंगे। तो काइंड का मतलब होता है दयालु, और यहाँ पे जो है ना आपको क्या बताना है, सिनोनम ऑफ काइंड। काइंड का मतलब दयालु होता है। तो देखिए यहाँ पे थोड़ा सा ना आ, मुझे लगता है कि मिस्टेक है, मैं चेक कर लेता हूँ। The synonym of kind, kind means दयालु होता है। करेक्ट ऑप्शन आपको चूज करना है। क्रूअल का मतलब तो क्रूर होता है ना जी, तो इसका आंसर ये नहीं होगा, क्रूअल नहीं होगा। आपका आंसर जो है इसमें क्या हो जाएगा, दयालु, सॉफ्ट मतलब प्रीटी, ह्यूमन, ये होगा आपका आंसर, ठीक है ना, ये हो जाएगा। आप थोड़ा सा इसको देख लेंगे। इसका आंसर ह्यूमन, ये एक ह्यूमन होता है कि ह्यूमन होता है, अलग अलग है। तो ये ह्यूमन है और एक ह्यूमन होता है जिसमें कि ई नहीं रहता है। तो देखिए काइंड मतलब भी दयालु और ह्यूमन मतलब भी दयालु, तो ये वाला हो जाएगा, ये नहीं होगा। थोड़ा सा देख लीजिएगा। देखिए कहीं कहीं क्या होता है ना कि थोड़ा सा मिस्टेक हो जाता है, तो उसके लिए ना अगर आपको लगेगा कुछ कंफ्यूजन तो आप कमेंट में मुझे बता दीजिएगा, मैं उसको सही कर दूंगा। थोड़ा सा हो जाता है कभी कभी टाइपिंग में। अब मुझे जो ध्यान आएगा मैं बताऊंगा आपको। वैसे आपको हर जगह नहीं मिलेगा, जहाँ जहाँ पे मेरे ख्याल से जहाँ पे इनकरेक्ट हुआ है मैं वहाँ पे आपको बता दूंगा, ठीक है। आप यहाँ से अब एक बार देखिए 45 से 45 से 53 तक देखिए। 45 में क्या है, एंटोनम। एंटोनम का मतलब होता है ऑपोजिट वर्ड, ऑपोजिट मतलब कि वही विलोम शब्द। तो बोरो मतलब लेता है, होता है क्या, उधार लेना, उधार लेना होता है एंटोनम। और इसका हम लोग को क्या करना है, इसका हम लोग को बताना है इसका एंटोनम यानी कि उल्टा बताना है। तो इंटरेस्ट मतलब तो रुचि होता है, कॉस्टली मतलब महंगा होता है, लॉस मतलब खोना होता है और लेंड मतलब उधार देना होता है, ठीक है ना जी। तो उधार देना है, ये लेना है, तो इसका उल्टा क्या हो गया, लेंड हो गया, तो इसलिए ये सी नंबर हो जाएगा। मनोज इज प्राउड, यहाँ पे फिलअप करना है प्रेपोजिशन, तो प्राउड के साथ जानते ही हैं, I am proud of you सुने होंगे बोलते हुए लोगों को, तो ऑफ यहाँ पे लग जाएगा। बाकी सब यहाँ पे थोड़ा सा पॉज करके आप लोग देख लेंगे, 54 तक आ, हो गया। आगे बढ़ते हैं हम लोग, यहाँ से आप जो है ना पॉज करके देख लेंगे यहाँ तक 58 तक। उसके बाद हम लोग आगे बढ़ते हैं, देखते हैं 59 से 65 तक आप जो है पॉज करके देख लेंगे। यहाँ पे क्या है, ही थैंक्ड मी, इसका डायरेक्ट नरेशन बताना है। पता है ना नरेशन, नरेशन डायरेक्ट नरेशन होता है और इनडायरेक्ट नरेशन होता है, जिसको हम लोग डायरेक्ट स्पीच और इनडायरेक्ट स्पीच के भी नाम से जानते हैं। तो ये ऑलरेडी जो है ना इसको क्या कर दिया गया है, इनडायरेक्ट में चेंज कर दिया गया है, डायरेक्ट बताना है, तो इसका डायरेक्ट ये हो जाएगा, ठीक है। बाकी सब यहाँ तक है। चलिए सिक्सटी सिक्स से हम लोग देखते हैं, सिक्सटी सिक्स से चूज द करेक्ट सेंटेंस है, यहाँ पे भी करेक्ट सेंटेंस चुनना है। देखिए ये भी है choose the correct sentence, 67 number में भी ये क्वेश्चन एयरफोर्स के 2014 में भी आ चुका है, ठीक है। I have a homework to do, I have homework to do, यहाँ पे ये क्वेश्चन का जो है ना आंसर ये वाला सही होगा, आप इसे देख लेंगे। होमवर्क जो होता है ना वो अनकाउंटेबल नाउन होता है, इसीलिए इसको काउंट नहीं किया जाता है, तो यहाँ पे काउंट किया गया इसलिए गलत है, ठीक है ना जी। देखते हैं 72 तक आप जो है ना देख लेंगे, ध्यान दे लेंगे। अब 73 से हम लोग देखेंगे, यहाँ से 73 से है 81 तक जो है आप देख लेंगे। देखिए ये 79 में जो है ना एक क्वेश्चन है कि चूज द करेक्ट स्पेलिंग, यानी ये चारों वर्ड जो है ना एक ही वर्ड है, फैमिली को प्लूरल बना करके लिखा गया है, तो हम देखेंगे कि कौन सा स्पेलिंग सही लिखा गया है। तो फैमिली को प्लूरल बनाने पर ना फैमिली जो बनता है फैमिलीज, तो वो ये बनता है, और आई ई एस है ये फैमिलीज है, फैमिलीज है, तो ये सब इनकरेक्ट है, ये करेक्ट है, ठीक है। 81 तक हो गया हमारा। अब देखते हैं हम लोग 82 से, देखिए 82 से लेकर के क्वेश्चन हम लोग को देख लेना है 88 तक। देखिए 85 तक मैंने क्या किया है ना कि जितना भी क्वेश्चंस बनाया है आपके लिए वो सब ग्रामर से है, ठीक है, ग्रामर से क्वेश्चन है। अब 86 टू आपको 150 जो क्वेश्चंस मिलेंगे ना वो सबके सब लिटरेचर के होंगे, यानी कि किताब के होंगे। और ये ना इससे किताब से नंबर लाना बहुत ही आसान होता है, ठीक है। किताब से नंबर लाना गजब का, मतलब कि यहाँ एक बहुत अच्छा ट्रिक है, अगर आप बुक पर ध्यान दे दें, ग्रामर को थोड़ा कम ध्यान दें, तो जल्दी आप नंबर अच्छा कलेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ तक हो गया ना 88 तक। आगे बढ़ते हैं हम लोग, 89 से हम लोग देखेंगे। 89 से क्वेश्चन आप जो है पॉज करके देख लेंगे कि fire hymn is composed by, fire hymn किसके द्वारा लिखा गया है, तो के एन दारूवाला के द्वारा लिखा गया था। I celebrate myself and sing myself, ये लाइन है कविता का, इस लाइन को किसने लिखा हुआ है, तो ये हम लोग चैप्टर पढ़े थे सॉन्ग ऑफ माई सेल्फ में। ये वाला लाइन जो है ना हम लोगों को song of my self chapter में पढ़ने को मिला था, और सॉन्ग ऑफ माई सेल्फ जो लिखे हैं वो कवि का नाम है वॉल्ट व्हिटमैन, तो इसलिए ये वाला आंसर हो जाएगा। ये पूरा नाइन्टी नाइन हंड्रेड पूरा आप जो है ना पॉज करके देख लेंगे 106 तक। फिर उसके बाद हम लोग आगे चलते हैं, 107 से स्टार्ट करेंगे और 14 तक आप देख लेंगे, ठीक है। ये सारा, ये जो लिटरेचर का क्वेश्चन है ना, ये सब टच कर जाएगा आपके एग्जाम में। देखिए ग्रामर का ना कोई जरूरी नहीं होता है कि टच करेगा, क्योंकि थोड़ा सा बदल के आता है, लेकिन ये जो लिटरेचर वाला है जो अभी स्टार्ट है, चल रहा है, जो 86 है, ये पूरा ना आपका सेम टू सेम एग्जाम में आ सकता है, तो इसलिए थोड़ा सा इसको आप याद कर लीजिएगा, रट्टा मार लीजिएगा एकदम। अब देखिए इसका थोड़ा सा जो बचा हुआ था मैं बता देता हूँ, ये आप पॉज करके देखेंगे इसको, आपको pdf भी मिल जाएगा, don't worry, if you want pdf then message me. ये मैं धीरे धीरे स्क्रॉल इसलिए कर रहा हूँ ताकि आपको जो है ना, अ, पॉज भी अगर आप करें तो प्रॉब्लम ना हो, आप इसे देख सके आसानी से। 131 तक क्वेश्चन है इस पेज में, नेक्स्ट देखते हैं। 132 से क्वेश्चन है, 138 तक नजर डालिए, फिर उसके बाद हम लोग 39 से देखना शुरू करेंगे। चलिए 39 आ गया, 39 से देखिए आप 148 तक पॉज करके यहाँ पे क्वेश्चन है ना कि dot dot is an inscription on a tomb in the memory of the dead, तो ये किसके बारे में है, तो एन एपिटाफ में ये इसके बारे में बताया गया था। The soldier belong to, soldier कहाँ से बिलोंग करते हैं, मतलब कहाँ के रहने वाले थे। The soldier एक चैप्टर है हम लोग पोएम में पढ़े थे, तो इंग्लैंड के रहने वाले थे। देखिए कवियों का ना कई तरह से क्वेश्चन आता है, कवियों का नाम पूछता है और आपको जो है ना कवियों के बारे में, उम, पूछता है कि, अ, कवि का मतलब किस प्रकार के कवि थे ये पूछता है, कभी-कभी कवि कहाँ के थे ये भी पूछता है। तो ये सब जो है ना हम लोग पढ़ते वक्त जाने थे कि कौन से कवि कहाँ के हैं। चलिए 148 तक हो गया ना, मैं आगे बढ़ा देता हूँ 148 के बाद से 149 है और 150 है, यानी यहाँ तक हमारा Objective क्वेश्चन है। अब हम लोग सेक्शन बी में ना एंटर करेंगे और देखेंगे सेक्शन बी को मैं पूरा एक्सप्लेन करूंगा आपको। देखिए सेक्शन बी में क्या है, क्योंकि हम लोग 150 तक जो क्वेश्चन हम लोग को मिला था अभी तक जो मैंने लिखा हुआ था वो सब Objective था। आपको एग्जाम में सिर्फ 100 ही दिखाई पड़ेंगे, जिसमें कि 50 सॉल्व करना होगा। मैंने गेस बनाया हुआ है इसलिए 150 डाला हुआ है क्वेश्चन, ठीक है। आप उस सबको पढ़ लेंगे तो आपको जो है काम हो सकता है, बढ़िया से मिल सकता है नंबर। अब हम लोग एंटर करते हैं सेक्शन बी में। सेक्शन बी में आपको पता है कि इसमें भी 50 नंबर का ही क्वेश्चंस रहेंगे और आ, हमें जो है ना इसमें भी बहुत सारा ऑप्शन मिलेगा। तो देख लेते हैं हम लोग। सबसे पहला जो क्वेश्चन रहेगा आपके एग्जाम में वो ऐसे लिखने के लिए रहेगा। बहुत सारे ऑप्शन में रहेंगे, 5 ऑप्शन रहेगा आपका एग्जाम में और किसी एक पर लिखना होगा। हो सकता है तो टेलीविजन रहे, इंपॉर्टेंस ऑफ ट्रीज रहे, कोविड नाइन्टीन का दौर चल रहा है तो हो सकता है तो ये भी आ जाए एग्जाम में। तो इसमें से कोई भी एक आ सकता है आपके एग्जाम में। तो आप जो है इसमें किसी भी एक को लिखेंगे तो नंबर मिल जाएगा। देखिए यहाँ पे है any one of the following, यानी किसी एक पर ही लिखना है। इसका आंसर आपको बाद में मिलेगा आगे, मैं क्वेश्चन बस पढ़ के सुना देता हूँ। तो ये हो गया पहला क्वेश्चन ए से। दूसरा क्वेश्चन जो है ना, explain any one of the following. चार जो है ना यहाँ पे दिया हुआ है, चार क्वेश्चन है और किन्हीं एक को ही एक्सप्लेन करना है। आपको जो भी लाइन समझ में आ रहा है उसको एक्सप्लेन कर दीजिए। एक्सप्लेन का मतलब समझते हैं ना, व्याख्या करना होता है। आपको सबसे पहले समझना है कि ये लाइन किस पार्ट का है, ठीक है। और चारों में से जो भी आपको याद आ जाए कि अच्छा चलिए ये वाला लाइन याद आ गया कि हाँ ये वाला लाइन जो है इस पार्ट का है, तो फिर जो है ना आप उसे एक्सप्लेन कर देंगे। जैसे India had always been part of the background of my life but I, ये किस पार्ट का लाइन है? ये India through a traveller's eyes एक चैप्टर है, पर्ल एस बक के द्वारा लिखा हुआ है। वो क्या है ना कि वो यात्रा करती है, ठीक है। तो वो यात्रा करने के दौरान जो है ना उसमें उसी क्रम में ये भारत भी आई हुई है। तो भारत के हर चीज़ों को देखी है, भारत के लोगों से मिली है, भारत के बहुत से चीज़ों को, जैसे कि भारत में जो लड़ाई को लेकर के प्रोग्राम हो रहा था उसके बारे में, भारत के जो युवा वर्ग के लोग थे, जो पढ़े लिखे वर्ग थे, उनसे मिलना जुलना, तो वो सब चीज़ें जो है ना इन्होंने नोटिस किया था। हालांकि हमको इस लाइन का मतलब एक्सप्लेन करना है। इस लाइन में कहा जा रहा है कि मतलब इंडिया जो है शुरू से ही मेरे जीवन का बैकग्राउंड रहा है, मतलब जीवन का एक अंग रहा है। इसमें ये कवित्री बोली थी, ठीक है। इसी के बारे में एक्सप्लेन करना है। एक्सप्लेन करने के लिए ज़्यादा कुछ नहीं करना होता है, आपको बस पहचान लेना है कि किस पार्ट का है, बस आपको लिखना शुरू करना है। जैसे हम लोग लिख सकते हैं कि this line has been taken from India through a traveller's eyes and has been written by Pearl S Buck, ठीक है। तो ये हो गया कि ये लाइन जो है India through a traveller's eyes से लिया गया है और पर्लेस बक के द्वारा लिखा गया है। एंड इन दिस लाइन, और इस लाइन में the poetess says that, poetess मैंने इसलिए कहा क्योंकि इसमें जो लिखे हुए राइटर है वो फीमेल है, इसलिए पोएट को पोएटेस कहा जाता है ना, तो पोएटेस यहाँ पे कह देंगे। तो in this line the poetess says that, इस लाइन में कवित्री कहती है कि, अब क्या कहती है इसी लाइन को एक्सप्लेन कर देना है। तो चार दिया हुआ है, किसी एक को करना है, चार नंबर मिल जाएगा, ठीक है। ये कहानी से है। इसी तरह का एक और प्रश्न आएगा, नेक्स्ट देखिएगा, देखिए आ गया, explain any one of the following. दूसरा नंबर पे भी एक्सप्लेन करने वाला था और ये तीसरे नंबर पे भी है, उसमें चार क्वेश्चन था और इसमें भी चार क्वेश्चन है। अंतर ये है कि वो वाला जो है ना प्रोज से था, यानी कहानी से था, और ये पोएट्री से, यानी कि ये कविता से है। इसमें से भी किसी भी एक लाइन को ना आपको जो है एक्सप्लेन कर देना। जैसे ये है, and the nightingale is dumb and the angel will not come, ये वाला जो लाइन है किस चैप्टर से लिया गया है, अगर आप पोएम पढ़े होंगे तो आपको याद आ रहा होगा। ये हम लोग एक चैप्टर पढ़े थे डब्ल्यू एच ऑडन का, लिखा हुआ था now the leaves are falling fast chapter था, उसी में इस लाइन के बारे में बताया गया है, यानी ये लाइन उसी में हम लोग को देखने को मिला था, ठीक है। तो इसके बारे में भी सेम वही लिखना है कि this line has been taken from W H, वो क्या बोलते हैं, sorry, this line has been taken from now the leaves are falling fast and has been written by W H Auden, ठीक है। अब बाकी कहेंगे कि and in this line the poet says that, यानी इस लाइन में कवि कहते हैं कि, इसका मैंने आंसर भी लिखा हुआ है, आप घबराइएगा नहीं, नीचे आपको मिलेगा। अब फोर्थ क्वेश्चन देखते हैं। देखिए फोर्थ क्वेश्चन में क्या होता है कि लेटर लिखने के लिए आता है, लेटर है और इसी में ना अथवा करके दिया रहता है और एप्लीकेशन लिखने के लिए, आपको दोनों में से जो भी आता होगा वो आप लिख लेंगे, ठीक है। मैंने वैसे पढ़ाते वक्त एप्लीकेशन और लेटर सब लिखने बताया हुआ है कि कैसे लिखा जाता है। तो ये आपको जो है ना पांच नंबर का होता है। ऊपर में हमने देखा ए से आठ नंबर का एक्सप्लेन करने वाला चार नंबर का था दो नंबर पे, और तीन नंबर पे भी एक्सप्लेन करने वाला चार नंबर का है, और ये लेटर जो है पांच नंबर का होता है। अब देखिए पांचवा नंबर में जो क्वेश्चन आता है वो क्या होता है, देख लेते हैं हम लोग। देखिए फाइव नंबर जो क्वेश्चन है इसमें क्या करना है कि हमें पांच क्वेश्चंस का आंसर देना है, और क्वेश्चन कितना है, दस है। देखिए आपको ना सीधा दो गुना मिला हुआ है, यानी दस क्वेश्चन है, इसमें से किसी पांच पर आपको लिखना है। ये क्वेश्चन आंसर है, यानी ये क्वेश्चन हो गया, इसका आंसर जो जिसका भी आपको अगर याद है तो आप लिख दीजिए, दसों में से किसी पांच का लिख दीजिए। ये दो दो नंबर का है, दस नंबर आपको यहाँ से मिल जाएगा। ये जो भी क्वेश्चन है ना, ये सब गेस किया हुआ क्वेश्चन है, इसमें से आपका एग्जाम में टच कर सकता है, यानी एग्जाम में इन सब में से कोई आ सकता है। तो आप अगर आप इसे याद करते हैं तो फिर आपको फायदा ही होगा, ठीक है। और इसका आंसर भी आपको तुरंत मिलने वाला है, घबराइए नहीं, तुरंत बस और दो मिनट में मिलने वाला है। अब सिक्स नंबर क्वेश्चन देखते हैं।
Answer any three in about hundred to one twenty words, यानी देखिए सिक्स नंबर में ऐसा कह रहा है कि तीन क्वेश्चंस का ही आप लोगों को रिप्लाई करना है, नहीं जवाब देना है। तीन क्वेश्चन, देखिए पहला नंबर है ए, पहला क्वेश्चन हो गया, बी दूसरा क्वेश्चन हो गया, सी तीसरा क्वेश्चन हो गया, डी चौथा क्वेश्चन हो गया, और नीचे भी दो क्वेश्चन आएगा। आ, कितना देख लेते हैं पहले। देखिए पहला क्वेश्चन में क्या है, समरी लिखना है, तीन ऑप्शन है आपको, तीनों में से किसी एक पे लिख दीजिए, पांच नंबर मिलेगा। देखिए तीन ही लिखना है आपको, ठीक है ना, तीन ही लिखना है, लेकिन बहुत सारे आपको ऑप्शंस में मिलेंगे। हम लोग ऑप्शन देख लेते हैं, एक दो तीन चार प्रश्न तो यहाँ पे दिख गया। देखिए ये पांचवा प्रश्न है, ये छठवां प्रश्न है, यानी टोटल हमको कितना मिल रहा है, छह गो प्रश्न मिल रहा है। और कितना लिखना है हम लोगों को जी, थ्री ही लिखना है। तो थ्री क्वेश्चन में किस किस टाइप के है पहले ये देख लेते हैं। तो देखिए पहला नंबर पर भी समरी, दूसरा नंबर क्वेश्चन भी समरी, ये प्रोज से है, पोएट्री से है, यानी कविता से है ये, और ये कहानी से है। तो ये तीन तीन समरी आपको दिया हुआ है, तीनों में से किसी एक पे लिख दीजिएगा तो पांच नंबर यहाँ से मिल जाएगा। ये कहानी से है, इनमें से भी किसी एक पर समरी लिख दीजिएगा तो पांच नंबर यहाँ मिल जाएगा, यानी पांच पांच दस और एक लिखना है। तो देखिए व्हाट आर द डिफिकल्टीज, ये स्टोरी ऑफ इंग्लिश करके एक किताब का आ, नाम है स्टोरी ऑफ इंग्लिश, जो आप लोगों ने पढ़ा होगा, उसी में से प्रश्न किया हुआ है। देखिए तीन प्रश्न दिया है, ये अथवा में फिर ये, फिर अथवा में ये, किन्हीं तीनों मतलब ये जो तीन है इनमें से किसी भी एक पर अगर आपको याद आ रहा है कि इसका आंसर क्या होगा तो किसी एक पर लिख दीजिए, पांच नंबर आपको यहाँ से मिल जाएगा। यानी पांच नंबर ये समरी, पांच नंबर दूसरा समरी और पांच नंबर ये, पंद्रह नंबर हो गया। बाकी ये तीन और नीचे क्वेश्चन है उस पर नहीं भी ध्यान दीजिएगा तो कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन मेरे ख्याल से आप लोग ना ए बी सी इन तीनों में से किसी पर भी मत लिखिएगा, क्योंकि इस पर आप कितना भी अच्छा लिखिएगा ना आपका मार्क्स कटेगा। यानी sweetest love I do not go है, अगर आप समरी लिखते हैं तो आपका मार्क्स कटेगा, कितना भी अच्छा लिखिएगा अगर पांच नंबर का है तो आपको चार नंबर मिलेगा, तीन नंबर मिलेगा। आपको कुछ ऐसा करना है ना कि आपका मार्क्स कटे नहीं, पूरा पूरा मिल जाए। देखिए डी नंबर पे कितना बढ़िया क्वेश्चन आ रहा है, डी नंबर मिलान करने वाला है। इधर राइटर का जो है ना नाम दिया हुआ है और इधर उनके द्वारा लिखे हुए चैप्टर्स का नाम दिया हुआ है। मैंने तो पूरा लिखा हुआ है, यहाँ पे मैंने लिख दिया कि एग्जाम में सिर्फ पांच ही रहेगा। मैंने तो जितना भी है दस राइटर का नाम मैंने दसों लिख दिया है। तो आपको क्या करना है कि इसे याद कर लेना है, आप इसे जो है ना मिलान कर दीजिएगा, बहुत आसान है ये मिलान करना। मिलान कर दीजिएगा तो एक नंबर भी इसमें नहीं कटता है, ये आपको पूरा पूरा मिल जाएगा। तो आप ए बी सी न करके आप डी करिएगा, ठीक है। अब देखते हैं ई नंबर में क्या है क्वेश्चन। ई नंबर में ट्रांसलेट करने के लिए दिया हुआ है, तो आठ क्वेश्चन इसमें रहता है, सात भी रहता है।
तो जितना भी रहे आपको करना सिर्फ पांच ही है, यानी पांच को ट्रांसलेट कर दीजिए, आपको पांच नंबर यहाँ से मिल जाएगा। यानी पांच नंबर ये मिलान करना और पांच नंबर ट्रांसलेशन। देखिए एक और मिलान करने वाला आ रहा है, एक और मिलान करने वाला है, लेकिन ये वाला जानते हैं, ये वाला कहानी से है। पहला जो मिलान करने वाला दिया था वो कविता से था और ये कहानी से है, यानी कि आपको ना बस दोनों को मिलान कर देना है कि ये वाला मिलान कर दीजिए कहानी वाला, पांच का पांच नंबर मिल जाएगा, और कविता वाला कर दीजिएगा वो भी पांच का पांच मिल जाएगा, और ई नंबर पे जो ट्रांसलेशन है इसे बना दीजिएगा, ये भी पांच नंबर आपको मिल जाएगा। यानी इसमें नंबर कटते नहीं है, अगर सही है तो नंबर पूरा मिलेगा, ठीक है। तो आपको जो है ना एक बार फिर से ऊपर चलते हैं हम लोग। ये जो ए बी सी है समरी लिखना है, इसको मत लिखिएगा, इसका क्वेश्चन का जो आंसर है वो भी मत लिखिएगा, आप बस मिलान कर दीजिएगा डी नंबर और ई नंबर ट्रांसलेशन है, और एफ नंबर में क्या है आपका, ये आपका जो है मिलान करने वाला, इसी को कर दीजिएगा। अब देखिए लास्ट क्वेश्चन है हम लोग का, ये पैराग्राफ है, पैसेज भी बोलते हैं इसको, ये पूरा एक पैराग्राफ लिखा हुआ है, ठीक है ना जी। तो ये पैराग्राफ है, पैराग्राफ को पढ़ करके आपको समझ लेना है कि इसमें कहा क्या गया है, ठीक है, किस बारे में बातें की गई है, और फिर उसी पर रिलेटेड ये क्वेश्चन पूछा गया है, आप इस क्वेश्चन का आंसर बता देंगे, ठीक है। तो क्वेश्चन का आंसर बता देंगे, बस आपको नंबर यहाँ से कलेक्ट हो जाएंगे, ठीक है। अब देखते हैं यहाँ पे अथवा में भी दिया है प्रेसिस, ये भी बड़ा आसान चीज होता है। प्रेसिस का मतलब समझते हैं ना, संक्षेपण होता है। आपको करना क्या है कि बस इस ये जो दिया हुआ है यहाँ पे, यहाँ से पैराग्राफ है, इसको पढ़ लेना है, ठीक है। इसको पढ़ के समझ लेना है कि किस बारे में है। प्रेसिस लिखने के लिए सबसे पहले पढ़ा जाता है और फिर काउंट किया जाता है, वन टू थ्री फोर ये जो वर्ड है इसको काउंट करिए, जितना भी आ रहा है, मान लीजिए कि हंड्रेड आ रहा है तो थ्री से डिवाइड करिए, कटाइए इसको कितने बार में कटता है, तो कटेगा तो नहीं लेकिन तैंतीस बार में लगभग कटेगा और एक शेष बच जाएगा। तो छोड़िए, एक शेष से मतलब नहीं है, तैंतीस भागफल आया, यानी आपको याद रख लेना है कि तैंतीस बार में ये कटा हुआ है। फिर अब लिखने के लिए क्या करना होता है कि थ्री स्टेप्स को फॉलो करना होता है। सबसे पहले आप क्या करिएगा कि इसके लिए एक सूटेबल टाइटल बनाइएगा कि ये किस बारे में लिखा हुआ है, तो वो टाइटल लिख दीजिएगा। दूसरा काम करना है कि आपको इसी पैराग्राफ को अपने शब्दों में लिखना है और अपने शब्दों में इसी बात को लिखना है, और उसको भी लिखने के लिए एक लिमिट है। आपने अभी भी कटाया था तो तैंतीस बार में कटा था ना, यानी लगभग तैंतीस शब्दों में आपको इसी बात को अपनी भाषा में लिखनी है, ठीक है। देखिए कभी-कभी लिखते लिखते पैंतीस शब्द भी हो जाता है, तीस शब्द में भी हमारा फुल स्टॉप आ जाता है, तो वहां तक कंप्लीट हो जाता है। तो उससे घबराना नहीं है, अगर दो चार वर्ड अधिक हो जाए या कम हो जाए तो भी चलेगा, फुल स्टॉप दे देना है। तो हमारा पहला काम था टाइटल देना, दूसरा कि इसी बात को अपने शब्दों में लिखना, और तीसरा काम यह है कि हम लोग जो लिखे रहेंगे उस अपने लिखे हुए शब्दों को काउंट करना है। अब ये तो एग्जामिनर जो मतलब पेपर सेट किया है वो लिखा हुआ है ना इसको, तो अब हमको क्या करना है कि जो हमने लिखा हुआ है उसे काउंट कर लेना है कि हमने कितने शब्दों में लिखा है, और फिर उन्हीं शब्दों को काउंट करके जितने शब्दों में हमने लिखा है उसे टोटल वर्ड्स इक्वल टू, अब जितने शब्दों में हमने लिखा है उसे लिख देना है वहां पे। मान लीजिए आप लिखे हैं चालीस शब्दों में, तो टोटल वर्ड्स इक्वल टू चालीस लिख देना है, ठीक है। तो ये क्वेश्चंस था। अब जितना भी हमने क्वेश्चंस पढ़ा बी में, सेक्शन बी में, उन सब का आंसर एक एक करके आपको मिलेगा। देखिए सेक्शन बी, अब आंसर क्योंकि देखिए यहाँ से ना थोड़ा सा हमने यहाँ पे जल्दबाजी बनाने के लिए मैंने पूरा स्कैन कर दिया है। तो सेक्शन बी में जो क्वेश्चंस था, मतलब आपको जो ऐसे थे वो सारा ऐसे यहाँ पे लिखा हुआ है, आप ऐसे को बस पढ़ लेंगे, रट्टा नहीं मारने की कोशिश कीजिएगा, बस अगर आप समझिएगा तो आप खुद से भी लिख सकते हैं। बस ऐसे लिखने के लिए क्या करना होता है, हिंदी में सोचना होता है। मान लीजिए कोविड नाइन्टीन पे ही लिखना है ना, तो कोविड नाइन्टीन पे ही लिखना है तो आप हिंदी में सोचिए, हिंदी में सोचिए कि कोरोना एक वैश्विक महामारी है, तो COVID nineteen is a world pandemic, ऐसे करके सोचना है। तो सोचते जाना है हिंदी में, बस उसको ट्रांसलेट करते जाना है, ट्रांसलेशन बनाते जाइए, आपका जो है धीरे धीरे करके एक ऐसे तैयार हो जाएगा, ठीक है। ये पूरा क्वेश्चन है। फिर आपको जो है यहाँ से पूरा ऐसे मिलेगा। अभी ऐसे के बाद में आपको ये वाला मिल रहा है जो हम लोगों को मिला था उसमें एप्लीकेशन लिखने के लिए, और एक लेटर था, तो ये लेटर है और नीचे एप्लीकेशन भी है अथवा वाला, ये आपको मिल जाएगा आंसर। अब देखिए जो फाइव नंबर में वो क्वेश्चन था ना, उस क्वेश्चन जो कि हम लोग पढ़े थे कि फाइव नंबर में कि दस क्वेश्चन था और उसमें से पांच क्वेश्चन को लिखना था ना शायद, तो उसका भी आंसर है ये। ये आप पॉज करके देख लेंगे, जे तक है। फिर हम लोग यहाँ पे आते हैं, देखिए सिक्स नंबर क्वेश्चन आ गया। सिक्स नंबर क्वेश्चन वही है, मैंने बताया था कि सिक्स नंबर में ना छह गो ऑप्शन रहता है जिसमें से तीन सॉल्व करना होता है। तो पहला में तो समरी था ना जी, समरी में भी तीन था, किसी एक भी एक ही पर लिखना था, तो समरी मैंने लिखा हुआ है, ये आप देख लेंगे, पहला समरी है। दूसरा दिखा देता हूँ, ये पूरा पढ़ेंगे तो जानते हैं ये टू आवर्स से भी ज्यादा हो जाएगा लंबा वीडियो, तो इसलिए मैं पूरा रीड नहीं कर रहा हूँ। अगर आपको कोई प्रॉब्लम हो तो आप कमेंट करिएगा, पार्टिकुलर वीडियो एक एक चीज का भेज दिया जाएगा, ठीक है, अगर समझने में दिक्कत होगा तो। अब बी आ गया, देखिए छह क्वेश्चन था ना, एक क्वेश्चन में तीन समरी था, तो तीनों का मैंने समरी का लिखा हुआ है। बी में है, बी में भी तीन समरी था, लिखना एक ही पर था, तो इसका भी मैंने तीनों समरी का लिखा हुआ है। ये पूरा है, मैं स्क्रॉल कर रहा हूं लेकिन आप पॉज करके देख सकते हैं। अब तीसरा है अ मैरिज प्रपोजल, ये भी है। अब सी नंबर क्वेश्चन है ना, देखिए वो जो मैंने बताया था हिस्टोरी ऑफ इंग्लिश वाला, उसका आंसर है पूरा।
ठीक है, अब डी नंबर आएगा मिलान करने वाला, तो डी नंबर मिलान करने वाला का आंसर यहाँ पे मैंने लिखा हुआ है, आप बाकी वहां से देख लीजिएगा। ई ट्रांसलेशन जो था ना ऊपर में, उसको मैंने यहाँ पे ट्रांसलेट कर दिया है, आप देख लेंगे। अब लास्ट क्वेश्चन है सेवन नंबर, ठीक है, तो सेवन नंबर में जो हम लोग का क्वेश्चन था आपका पैराग्राफ वाला, उसका ये आंसर है। और ये जो है ना प्रेसिस था, प्रेसिस का है, प्रेसिस संक्षेपण देखिए उसका मैंने बोला था ना कि टाइटल बनाना होता है, तो टाइटल हो गया पेट एनिमल एंड बर्ड्स, उसको अपने शब्दों में लिखा हुआ है यहाँ पे, और उसके बाद टोटल वर्ड्स काउंट कर दिया गया है कितने शब्दों में लिखा गया है यहाँ पे, यानी फर्स्ट सेकेंड और ये थर्ड, तीनों स्टेप को फॉलो करके हमने क्या कर लिया, प्रेसिस को कंप्लीट कर लिया। तो ये था हमारा जो है ना 2022 के लिए जो अभी annual exam होने वाले हैं 2012 का, जो bihar board के द्वारा लिया जाएगा, उसके लिए कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस थे। तो आप इस सारे क्वेश्चंस को जो है अच्छे तरीके से पढ़ लेंगे। इसका जो है आपको pdf भी अगर चाहिए तो मिल जाएगा, कमेंट में आप लिख करके बता सकते हैं मुझे। और ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर भी करिएगा और बताइएगा कैसा लगा, लगा ये वीडियो, और एग्जाम के बाद भी आपको जो है कितना ये हेल्प किया, कितना हेल्पफुल साबित हुआ आपके लिए, ये भी मुझे ज़रूर बता दीजिएगा आगे जब एग्जाम आपका हो जाएगा तो, ठीक है। तो अभी तक इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नेक्स्ट टॉपिक के साथ। और अगर आपको pdf चाहिए तो मैं एक बार फिर से बोल देता हूँ कि कमेंट में ज़रूर बताइएगा, मैं आपको सारा इसका pdf दे दूंगा। और पार्टिकुलर अगर आपको किसी टॉपिक के बारे में जानना होगा तो उसके लिए भी आपको पार्टिकुलर वीडियो भेज दिया जाएगा, ठीक है। तो ज़्यादा से ज़्यादा एक बार फिर से रिक्वेस्ट है कि ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर करिएगा, और अगर आप हमारे चैनल पर न्यू हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, टिल then bye.